दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनिस आइडियाज और नेनी जैनकारी के वाला के लिए एक ऐसा बिजनिस जिसकी हमेशा डिमांड बनी रहे एंड जो आपको लगपती बना दे ऐसा बिजनिस करना हर कोई चाहता है लेकिन जानकारी के अभाव में बिजनिस सुरूर नहीं कर पाते कई लोग तो आपको निरास होने की जरूरत नहीं है क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसे ही बिजनिस की पूरी डिटेल देने वाले हैं दोस्तो आज हम बात करेंगे बारबड वायर बिजनिस की ये जो बिजनिस है दोस्तो इसे बारड की तार कहते हैं जिसे किसान अपने खेतों के चारो तरफ बाउंडरी करने के लिए जानवरों से या दूसरी चीजों से बचाने के लिए यूज करते हैं और इस बिजनिस से आप आराम से महीने में सवा लाग से डेड़ लाग रुपे कमा सकते हैं आपको इसमें कैसे मार्केट करनी है कैसे बेचना है कहां से आपको मशीन मिलेगी कैसे मशीन काम करेगी और कैसे आपका माल बिकेगा कहां कहां आप सप्लाई कर सकते हैं यह वायर के रोल आते हैं जिन से तार बनाई जाती है और यह जो बेचते हैं इसे किलो के यह साब से बेचा जाता है इसमें तार बनके निकल रही है और आगे इसमें अपने आप यह रोल हो जाती है गूम जाती है इसमें जाके इसे आप छोटी जगह पर कहीं भी सैट अप कर सकते हैं बहुत ज़्यादा स्पेस आपको नहीं चाहिए होता है छोटे जगह पर भी आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं 15 बाई 15 फूट का कमरा आपके लिए काफी रहेगा अगर आप इस बिजनस को करना चाहते हैं तो इसमें आगे जाके अपने आप रोल बन केस में से निकल जाता है दोस्तो सब कुछ इसमें ऑटोमेटिक होगा आपको सिर्फ इसमें इलेक्टिसिट का कनेक्शन करना है और जो रोल है वो इसके अंदर लगा देने हैं यह देखिए आप अपने इसाब से जिससाब से सेल करना चाहते हैं उतने किलो का इसमें बना सकते हैं अब हम बात करेंगे कि यह जो बार्बड वायर है इसे सेल करने का तरीका क्या है इसके लिए दोस्तों जो फोर्मुला सभी कंपनियां इस्तिमाल करती है वो यह है कि हर शहर के अंदर होलसेलर होते हैं जो बार्बड वायर को सेल करते हैं आपको क्या करना है उनसे कॉंटेक्ट करना है उनको सर्च करना है शहरों में आपको अपने आसपास का लगभग डेड़ सो से दोसो किलोमेटर का इरिया पकड़ना है और वहाँ पे जाके आपको उनसे डिलिंग करनी है डिलिंग करने के है उसके बाद में उनको आप जो आपके अपके होल्सेलर से ढील करेंगे और जो प्रोफित आता है पर 收看 बाइड के उपर प्रोफित की बात करें तो पर honig को उपर यानिकी जो रेट चलता है जिखुइवर का और जो हमारी वायर बनती है यानिकी दस रुपे का आपका difference होता है तो इसमें हम क्या करेंगे कि जो हम एक average profit माल लेते हैं कि हमें 8 रुपे का average जो है इसमें profit आ रहा है पर kilo पे यानि कि एक दिन की हमारी इसमें average sale 2 ton की अराम से होती है क्योंकि जो मेरे known है मैंने देखा है उनके पास में है जो काम कर रहे हैं तो जो sale आती है वो 2 ton आराम से हो जाती है starting में हो सकता है कि आपकी एक ton sale हो डेट टन तो ऐसा है जो एक ton का order दे रहा है या 800 kilo का order दे रहे है तो आप कोई दिकत नहीं है उस route में जो दूसरा customer है उससे लिंग कीजिए दोनों का मिलाके तो आपका दो टन हो जाता है न यानि कि एक दिन का आपका एक रूट बन गया तो दो टन से कम कमाल आप उसमें मत बेजिए अब बात करते हैं कि profit कैसे आएगा एक kilo पे आपको profit कितना आया आठ रूपे आठ रूपे में से आप निकाल दीजे तीन रूपे आपके खर्चेगे खर्चे में क्या क्या आगया बिजली का खर्चा ट्रांस्पोर्ट का खर्चा सभी खर्चे आपके उसमें आ जाएंगे और जो लेबर है उसका खर्चा पैकिंग वगारा का सब खर्चे उसमें आ जाते हैं यानि कि 5 रूपे आपको एक किलो में प्रोफिट आ जाएगा अरांसे जो जी आई वायर है उसका रेट होता है 45 रूपीज के राउंड में और जो सेल करने का आपका रेट रहता है 53 55 ये रेट अभी आज के टाइम में चल रहा है आगे के टाइम में जो चेंज होगा तो ज 10,000 रूपे 10,000 में से भी आप खर्चे और निकाल दीजी आपका रेंट है और आपके जो है इलेक्ट्रिसिटी का बिल आ रहा है कुछ भी आ रहा है पैकिंग का भी आपका खर्चा होगा मैं 5,000 रूपे पर देके लेके चलता हूँ ठीक है 5,000 रूपे पर देके निकाल देके वो हर चीज में आपको सपोर्ट करेंगे सारी जानकारी देंगे और उनका जो कॉंटेक्ट नमबर है वो मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्चन में डाल दिया है वहाँ पर भी आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं उमीद करते हैं आपको जानकारी अच्छी झाल झाल